दोस्तों, Stock Market से रिलेट करते जरा इस बात पे ध्यान दीजिएगा, जब भी आप शॉपिंग करने के लिए जाते हैं किसी मार्केट में या किसी कॉम्प्लेक्स में, तो आपकी ख्वाहिश ये होती है कि आपको अच्छा प्रोडक्ट तो मिले ही मिले, साथ ही साथ वो अच्छा प्रोडक्ट भी एक discount पे मिले। Stock Market में हम Retail इन्वेस्टर्स इस थॉट प्रोसेस के साथ क्यों नहीं जाते? हम क्यों नहीं अच्छे फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग stocks में तब बाई करने की कोशिश करते हैं जबकि उनमें गिरावट हो? अगर हम Retail इन्वेस्टर्स अच्छे फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग stocks में उस समय पे इन्वेस्टमेंट करें जबकि उनमें गिरावट हुई हो, उनमें discount मिल रहा हो, तो यकीन मानिए हम एक अच्छी पोर्टफोलियो क्रिएट कर सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका एक बार फिर से stock4retail पर Stock Market से जुड़ी एक नई जानकारी के साथ। तो दोस्तों, वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग साथ ही साथ इन्फॉर्मेटिव भी होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो में हम तीन stocks के साथ ये डिस्कस करने वाले हैं कि किन स्ट्रैटेजीज के साथ हम discount stocks में इन्वेस्टमेंट करें ताकि हम एक अच्छी पोर्टफोलियो क्रिएट कर सकें। तो वीडियो को यहाँ पे पूरा देखिए और कुछ नया सीखिए, और वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा। आप लोग के कमेंट से हमें पता चल रहा है कि आप लोग को इन्फॉर्मेशन समझ में आ रही है, आप लोग Stock Market के बारे में सीख रहे हैं, लेकिन लाइक करना भूल जाते हैं। तो लाइक करेंगे तो मोटिवेशन तो ऑब्वियसली हमें मिल ही रहा है, मोटिवेशन मिलने के साथ ही साथ वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचेगी और वो भी सीखेंगे और जागरूक होंगे। ठीक है, चलिए जहां तक Stock Market की सिचुएशन है, तो जैसा पिछले हम कुछ दिनों से डिस्कस करते आ रहे हैं, Stock Market हमारा 25,000 के लेवल को इसने टच किया निफ्टी 50 ने। उसके बाद से पिछले कई दिनों से यहाँ पे एक सेलिंग प्रेशर हमें देखने को मिल रहा है। आप ध्यान दीजिए तो ये 9 डेज का मूविंग एवरेज जो है, ये मूविंग एवरेज एक मैग्नेट की तरह काम करता है इसके लिए। और यहाँ पे देखें तो 9 डेज की मूविंग एवरेज के नीचे हमारा Stock Market कई दिनों से चल रहा है। तो जब भी 9 डेज की मूविंग एवरेज के नीचे चल रहा होता है उस समय एक बिकवाली का दौर होता है। अगर 9 डेज के मूविंग एवरेज के ऊपर चल रहा होता है तो वहाँ पे हमें एक बुल मोमेंट देखने को मिलता है। बस इतनी सी इंपॉर्टेंट बात हमें ध्यान में लेके चलनी है और फोकस करना है अपने फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग stocks पर। ठीक, चलिए अब यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल से समझते हैं कि discount वाकई में क्या होता है। देखिए, हर गिरावट या हर कम दिखने वाला दाम रीसेंट हाई से discount नहीं होता है, ये बात हमें एज ए Retail इन्वेस्टर समझनी चाहिए। यहाँ पे अशोक लेलैंड का एग्जाम्पल लेते हैं तो इसका स्टॉक प्राइस 2018 में करीब करीब एक सौ साठ रुपये का था और उसके बाद से इसमें गिरावट हुई थी, यहाँ पे करीब करीब तीस रुपये के आसपास आ चुका था, जो कि एक पेनी स्टॉक दाम पे आ चुका था। तो एक सौ साठ रुपये से तीस रुपये, अगर हम यहाँ पे कैलकुलेट करें कि एक सौ साठ रुपये से तीस रुपये कितना discount होता है, तो यहाँ पे हम देखें एक सौ साठ माइनस थर्टी डिवाइडेड बाय 160 इंटू हंड्रेड अगर मैं कर दूं तो यहाँ पे करीब करीब 81% का discount. अब ये discount क्यों discount माना जाएगा, ये हमारा सवाल होना चाहिए। अब यहाँ पे इसके लिए हम पास्ट ट्रैक रिकॉर्ड देखेंगे कंपनी का। तो पास्ट ट्रैक रिकॉर्ड अगर हम देखें तो यहाँ पे इस गिरावट के पहले इस कंपनी ने शानदार हायर हाइज हायर लोज वाला रिटर्न्स दिया था, राइट। अब ये जो गिरावट हुई तीस रुपए पे जो आया, तीस रुपए पे आने के बाद आप देखिए कितने शानदार रिटर्न्स देता हुआ, कम से कम एट एक्स रिटर्न्स दिया इसने पिछले तीन चार सालों में।
अब इसी के साथ एक और एग्जांपल हम समझते हैं यहाँ पे केफिन टेक का। केफिन टेक जब इसका आईपीओ आया था करीब करीब तीन सौ सत्तर रुपये के पास यहाँ पे था और उससे गिरावट हुई दो सौ चौहत्तर रुपये के आसपास ये आया। अब तीन सौ सत्तर रुपये से अगर हम दो सौ चौहत्तर रुपये कैलकुलेट करना चाहें कि भाई कितना डिस्काउंट हो सकता है, तो तीन सौ सत्तर माइनस दो सौ चौहत्तर डिवाइडेड बाय तीन सौ सत्तर इंटू हंड्रेड अगर मैं कर दूं तो यहाँ पे छब्बीस परसेंट के आसपास गिरावट। अब देखिए इसके बाद क्या मूवमेंट हुई इस पर्टिकुलर स्टॉक में, दो सौ चौहत्तर रुपये के आसपास से ये स्टॉक यहाँ पे करंटली देखें तो आपको करीब करीब एक हज़ार बारह रुपये के आसपास ट्रेड करता हुआ दिखाई दे रहा है। अब यहाँ पे एक और एग्जांपल देखते हैं, इस एग्जांपल से आपको क्लियरली समझ में आएगा कि वाकई में डिस्काउंट स्टॉक होते क्या हैं। अब यहाँ पे देखिए ये जो पर्टिकुलर स्टॉक है, इस स्टॉक का नाम मैं नहीं रिवील करूंगा। आप लोगों को लगता है कि भाई यहाँ पे किसी तरह का रिकमेंडेशन है, रिकमेंडेशन बिल्कुल नहीं है। स्टडीज़ के लिए हम यहाँ पे इन्फॉर्मेशन लाते हैं, एजुकेशनल इन्फॉर्मेशन है, ताकि आप भी सीख सकें Stock Market के बारे में। ठीक है, चलिए यहाँ पे ये जो पर्टिकुलर स्टॉक है दो हज़ार आठ में करीब करीब आठ सौ रुपये के आसपास था। आठ सौ रुपये से ये गिरता हुआ करंटली दो रुपये के आसपास ट्रेड करता हुआ दिखाई दे रहा है। इसमें जो ऑल टाइम यहाँ पर डिस्काउंट कहा जाएगा 99% के आसपास है। अब कोई आपको मार्केट में अपने प्रोडक्ट पर सौ रुपये की चीज़ एक रुपये में बेच रहा हो तो आपके दिमाग में ये सवाल तो ज़रूर आएगा कि भाई एक रुपये की क्यों बेच रहा है, अगर ये सौ रुपये की वैल्यूएशन वाली चीज़ है तो मुझे एक रुपये की क्यों दे रहा है। फिर आप ये सोचने की कोशिश करेंगे कि उसकी वैल्यूएशन वाकई में क्या होनी चाहिए, क्या वाकई में वो प्रोडक्ट अच्छा है या नहीं। यही सेम चीज़ हमें Stock Market Investing में भी करनी चाहिए। अगर हमें डिस्काउंट मिल रहा है तो इसका मतलब ये नहीं कि हम उसमें इन्वेस्टमेंट करें ही करें, इसका मतलब ये है कि उस डिस्काउंट के पीछे की असली वैल्यूएशन को पता करें और फंडामेंटल्स देखें। ठीक है, चलिए अब यहाँ पे बात करते हैं इस पर्टिकुलर कंपनी के बारे में। इस पर्टिकुलर कंपनी का जो बिजनेस सेगमेंट है, इस बिजनेस सेगमेंट में आप ध्यान दीजिए तो इंडिया के पास ट्रांसमिशन में वर्ल्ड्स लार्जेस्ट नेटवर्क है और साथ ही साथ इलेक्ट्रिसिटी की डिमांड आने वाले समय के लिए बढ़नी ही बढ़नी है। ठीक है, ऐसे में अगर हम आई ई एक्स का यहाँ पे बिजनेस सेगमेंट देखें तो इसके बिजनेस सेगमेंट में कई तरह के प्रोडक्ट मिक्स हैं जिससे ये रेवेन्यू जनरेट करती है। अब इंडियन एनर्जी एक्सचेंज किन बिजनेसेस से रेवेन्यू जनरेट करती है, उनके बिजनेसेस में आने वाले समय में क्या ग्रोथ का स्कोप है, ये एज अ Retail इन्वेस्टर हमें स्टडी करना होगा। और इसके साथ ही साथ हमें स्टडी करना होगा कि इसके फंडामेंटल्स क्या कहते हैं। तो आई ई एक्स के फंडामेंटल्स यहाँ पे देखिए, कंसिस्टेंटली डिविडेंड प्रोवाइड कर रही है, कंपनी प्रॉफिटेबल है, कैश फ्लो भी पॉजिटिव है, पेट्रोस्की स्कोर के हिसाब से लॉन्ग टर्म के लिए फिट बैठ रहा है, लेकिन ग्राहम नंबर के हिसाब से यहाँ पे थोड़े से महंगे दाम पे आ चुका है। रिटर्न ऑन इक्विटी बेहतरीन है, रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड बेहतरीन है और डेट बिल्कुल है ही नहीं। प्राइस टू अर्निंग रेशियो के हिसाब से आपको थोड़ा सा ओवर वैल्यूड के आसपास देखने को मिल रहा है ये पर्टिकुलर स्टॉक। अब पी रेशियो के हिसाब से थोड़ा सा ओवर वैल्यूड है, राइट। जो stocks पी रेशियो के हिसाब से ओवर वैल्यूड होते हैं उन stocks में बल्क इन्वेस्टिंग से बचना चाहिए। अब इसके साथ ही साथ हम देखेंगे कि टेक्निकल्स पे क्या स्टेटस है इस पर्टिकुलर कंपनी का।
उसके पहले हम देख लेते हैं कि इसके पीयर्स क्या कहते हैं। तो जो पीयर्स को अगर हम कंपेयर करते हैं तो यहाँ पे आप ध्यान दीजिए तो जो पर्टिकुलर कंपनीज हैं पीयर्स की, उनका प्राइस टू अर्निंग रेशियो इस particular price to earning ratio से मोस्टली ज़्यादा ही है। 58 के आसपास यहाँ पे industry price to earning ratio देखने को मिल रहा है। ठीक, चलिए अब यहाँ पे अगर हम टेक्निकल्स देखें आई एक्स के, तो टेक्निकली आप देखिए जब भी ये 50 डेज या 100 डेज मूविंग एवरेज के आसपास आ रहा है पिछले कई समय, काफ़ी समय से, वहाँ से एक रिवर्जन दे रहा है और रिवर्जन देने के बाद एक नया हाई बनाने की कोशिश कर रहा है। हालांकि ये जो नया हाई बना रहा है ये ऑल टाइम हाई से अभी भी लोअर पे है। तो यहाँ पे हम इसको समझने के लिए हम करेंगे इसको एक मंथ के कैंडल स्टिक चार्ट पर। तो एक मंथ के कैंडल स्टिक चार्ट पर आप देखिए यहाँ पे इस स्टॉक ने ऑल टाइम हाई करीब करीब तीन सौ पंद्रह रुपए के आसपास बनाया था। भाई तीन सौ पंद्रह रुपए से गिरता हुआ सीधे सीधे एक सौ इक्कीस रुपए पे गया। तो तीन सौ पंद्रह रुपए से एक सौ इक्कीस रुपए अगर मैं देखूं तो यहाँ पे आप ध्यान दीजिए तो ये करीब करीब 61% के आसपास डिस्काउंट हमें देता हुआ दिखाई दिया। उसके बाद से यहाँ पे देखें तो एक सौ इक्कीस रुपये से एक अच्छा खासा इसने अपवर्ड मूवमेंट दिया है रिसेंट टाइम्स में। अब ऑसम ऑक्सीलेटर के पास नीचे बन रहे हैं, आरएसआई यहाँ पे हालांकि एक ओवरसोल्ड जोन में नहीं है, बट स्टिल एक मोमेंटम हमें इसमें देखने को मिला। अभी सबसे इंपॉर्टेंट बात, रिसेंट हाई से यहाँ पे अभी भी डिस्काउंट मिल रहा है इन्वेस्टर्स को। ठीक है, चलिए अब यहाँ पे बात करते हैं इसके शेयर होल्डिंग पैटर्न के बारे में। देखिए सितंबर 2023 में इसमें जीरो प्रमोटर शेयर होल्डिंग थी, 63% यहाँ पे पब्लिक थी, लेकिन यहाँ पे आप ध्यान दीजिए तो आपको एक अच्छे खासे इंस्टीट्यूशनल शेयर होल्डिंग यानी कि क्वालिफाइड इन्वेस्टर्स का इन्वेस्टमेंट देखने को मिल रहा था। अब इस वीडियो में जो भी हम stocks डिस्कस कर रहे हैं इनमें कुछ खास इंपॉर्टेंट पैरामीटर्स हैं जो कि कॉमन है इन तीन के तीनों stocks में, आपको धीरे-धीरे वो बातें समझ में आएंगी। अब यहाँ पे क्लियरली देखिए तो म्यूचुअल फंड्स ने एक अच्छी खासी होल्डिंग बना के रखी है, एफ I S ने एक अच्छी खासी होल्डिंग बना के रखी है। जून 2024 आते आते यहाँ पे देखिए म्यूचुअल फंड्स ने अपनी होल्डिंग बढ़ाई है और यहाँ पे पब्लिक शेयर होल्डिंग कम होती हुई दिखाई दे रही है। ठीक है, चलिए अब यहाँ पे बात करते हैं अगली कंपनी के बारे में। तो ये जो कंपनी है ये जिस बिजनेस सेगमेंट से बिलोंग कर रही है उस बिजनेस सेगमेंट में पिछले 3-4 सालों में एक मल्टीफोल्ड ग्रोथ हमें देखने को मिली है। अब यहाँ पे ध्यान दीजिए तो 2021 के हिसाब से जो इन पॉपुलेशन थी उस पॉपुलेशन के हिसाब से यहाँ पे आप ध्यान दीजिए तो जो यूनिक अकाउंट्स थे फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस में उनमें एक अच्छी खासी ग्रोथ हुई। और इसके साथ ही साथ यहाँ पे करंटली जो डीमैट अकाउंट्स हैं वो 11.3% ऑफ द पॉपुलेशन है और यहाँ पे out of this 11.3% of population 3.1% of population के पास एनएसई के एक्टिव क्लाइंट्स हैं, यानी कि ये इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं एक्टिवली। अभी भी ये डाटा बहुत ही कम है कंपेयर टू टोटल भारत की पॉपुलेशन। यहाँ पे हम कह सकते हैं कि इस पर्टिकुलर बिजनेस सेगमेंट में और भी ज़्यादा ग्रोथ का स्कोप है।
ऐसे में ये जो पर्टिकुलर कंपनी है या इस तरह की जो कंपनियां हैं जो इस बिजनेस सेगमेंट में है, उनमें आने वाले समय के लिए एक अच्छे खासे ग्रोथ की एक्सपेक्टेशन हम कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ पे अगर हम देखें तो आप देख सकते हैं कि फाइनेंशियली ये जो एंजल वन है इस कंपनी का यहाँ पे हमें टोटल इनकम ग्रो होता हुआ दिखाई दे रहा है, लेकिन प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की बात करें तो रिसेंट क्वार्टर में हमें 13% का यहाँ पे एक डिप देखने को मिला और वो डिप सर्टेन रीजंस की वजह से है। वो क्या रीजंस हैं आप थोड़ा सा स्टडी करिए और कमेंट्स में ज़रूर बताइए। हमेशा वन वे कम्युनिकेशन नहीं होना चाहिए, जो भी हम वीडियोज़ में डिस्कस करते हैं वो आपको भी सीखना पड़ेगा, तभी आप कॉन्फिडेंट इन्वेस्टर बन सकते हैं। ठीक है, चलिए एंजल वन की हम फंडामेंटल्स अगर देखें तो फंडामेंटल्स के हिसाब से कंपनी कंसिस्टेंटली डिविडेंड प्रोवाइड करिए, प्रॉफिटेबल है, कैश फ्लो भी पॉजिटिव है। पित्रोस्की स्कोर के हिसाब से हालांकि यहाँ पे लॉन्ग टर्म के लिए फिट नहीं बैठ रही है, ग्राहम नंबर के आसपास मिल रही है, रिटर्न ऑन इक्विटी बेहतरीन है, रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड बेहतरीन है और डेट 2500 करोड़ का है, डेट टू इक्विटी 0.84 है। प्राइस टू अर्निंग रेशियो के हिसाब से और पीजी रेशियो के हिसाब से अभी अंडर वैल्यूड दाम पे ट्रेड करती हुई दिखाई दे रहा है। 52 वीक्स लो के आसपास ट्रेड करिए और अंडर वैल्यूड भी हमें ट्रेड करती हुई दिखाई दे रहा है। अब यहाँ पे अगर हम पीयर्स को कंपेयर करें तो जो इसके पीयर्स हैं, पीयर्स भी देखें तो ऑल इन ऑल यहाँ पे अंडर वैल्यूड दाम पे ट्रेड करते हुए दिखाई दे रहे हैं। पूरी की पूरी इंडस्ट्री जो है अभी भी एक अंडर वैल्यूड दाम पे हमें ट्रेड करते हुए दिखाई दे रही है। ठीक है, चलिए यहाँ पे अगर हम देखें तो इसके रेवेन्यूज में आपको ईयर ऑन ईयर ग्रोथ देखने को मिल रहा है और प्रॉफिटेबिलिटी में यहाँ पे आपको ईयर ऑन ईयर ग्रोथ देखने को मिल रहा है। हालांकि पिछले क्वार्टर से अगर हम कंपेयर कर रहे हैं तो प्रॉफिटेबिलिटी में थोड़ी सी हमें डिप देखने को मिली है। ठीक, चलिए अब यहाँ पे अगर हम शेयर होल्डिंग पैटर्न देखें एंजल वन का तो दिसंबर 2023 में 38% यहाँ पे प्रमोटर्स थे, 33% पब्लिक थी और यहाँ पे एक अच्छे खासे आपको इंस्टीट्यूशनल शेयर होल्डिंग देखने को मिल रही थी। जून 2024 आते आते यहाँ पे थोड़े बहुत आपको प्रमोटर्स कम होते हुए दिखाई दे रहे हैं, पब्लिक थोड़ी बहुत बढ़ रही है, लेकिन म्यूचुअल फंड्स भी यहाँ पे बढ़ते हुए आपको देखने को मिल रहे हैं। ठीक, चलिए यहाँ पे अगर हम देखें टेक्निकल्स इस पर्टिकुलर कंपनी के तो हम समझने की कोशिश करते हैं कि क्या इसमें रिसेंट हाई से एक गिरावट है या नहीं। तो ऑब्वियसली एक दिन के कैंडलस्टिक चार्ट पे हमें एक बेयरिश मोमेंट देखने को मिल रहा है। वहीं पे अगर हम देखें एक मंथ के कैंडलस्टिक चार्ट पर, तो एक मंथ के कैंडलस्टिक चार्ट पर अड़तीस सौ चौवालीस रुपये से देखें तो करंटली यहाँ पे इक्कीस सौ बीस रुपये के आसपास ट्रेड करता हुआ दिखाई दे रहा है, जो कि एक अच्छा डिस्काउंट हो सकता है in terms of fresh investment. अब यहाँ पे ध्यान दीजिए तो अभी भी आर एस आई लेवल्स एक ओवरसोल्ड जोन में नहीं आए और अभी भी यहाँ पे ऑसम ऑसिलेटर के पास नीचे की तरफ नहीं बनते हुए दिखाई दे रहे हैं। ठीक है, चलिए अब यहाँ पे बात करते हैं तीसरे स्टॉक के बारे में, तीसरी कंपनी के बारे में। तो ये जो पर्टिकुलर तीसरी कंपनी है ये है Birla soft limited. Birla soft limited digital services provide करने के साथ ही साथ enterprise technologies and services provide करती है और इसके साथ ही साथ क्लाउड एंड इंफ्रास्ट्रक्चर सर्विस भी प्रोवाइड करती है। यहाँ पे बिरला सॉफ्ट काम कर रही है ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजीज पे भी। तो ये ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी क्या होती है, शॉर्टकट पे हमें जानना है और साथ ही साथ ये भी जानना है कि इसमें आने वाले समय में क्या ग्रोथ का स्कोप हो सकता है। ठीक, अगर हम यहाँ पे बिरला सॉफ्ट के फंडामेंटल्स देखें तो ये कंपनी जो है कंसिस्टेंटली डिविडेंड प्रोवाइड कर रही है, प्रॉफिटेबल है, कैश फ्लो हालांकि नेगेटिव है, पेट्रोस्की स्कोर के हिसाब से लॉन्ग टर्म के लिए फिट बैठ रही है, ग्राहम नंबर के आसपास मिल रही है, रिटर्न ऑन इक्विटी बेहतरीन है, रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड बेहतरीन है और डेट ना के बराबर है। प्राइस टू अर्निंग रेशियो के हिसाब से और पीजी रेशियो के हिसाब से ये स्टॉक भी अंडर वैल्यूड दाम पे ट्रेड करते हुए हमें दिखाई दे रही है। तो फंडामेंटली यहाँ पे साउंड लग रही है पर्टिकुलर कंपनी। और अगर हम इसके पीयर से कंपेयर करें इस कंपनी को, तो पीयर्स आप देखिए यहाँ पे कुछ पीयर्स का 40 के आसपास पी है, कुछ पीयर्स का यहाँ पे 50 के ऊपर पी है, लेकिन बिरला सॉफ्ट का अभी भी पी जो है 25 के आसपास हमें देखने को मिल रहा है। ठीक, चलिए यहाँ पे अगर हम देखें शेयर होल्डिंग पैटर्न बिरला सॉफ्ट का, तो यहाँ पे सितंबर 2023 में 41% प्रमोटर्स थे, 19% यहाँ पे पब्लिक थी और यहाँ पे एक अच्छे खासे इंस्टीट्यूशनल शेयर होल्डिंग देखने को मिल रही थी। जून 2024 आते आते यहाँ पे थोड़े बहुत आपको प्रमोटर्स कम होते हुए दिखाई दे रहे हैं और थोड़े बहुत यहाँ पे म्यूचुअल फंड्स भी कम होते हुए दिखाई दे रहे हैं। ठीक, चलिए अगर हम इस पर्टिकुलर डाटा पे ध्यान दें जो कि है इसका फाइनेंशियल डाटा, तो फाइनेंशियल डाटा के हिसाब से आप देख सकते हैं यहाँ पे ईयर ऑन ईयर आपको रेवेन्यूज में ग्रोथ देखने को मिल रही है, ईयर ऑन ईयर आपको प्रॉफिटेबिलिटी में ग्रोथ देखने को मिल रही है। हालांकि 2023 में प्रॉफिटेबिलिटी में डिप हुआ था, बट 24 में देखें तो 100% यहाँ पे अराउंड 100% ग्रोथ देखने को मिली कंपेयर टू 2023। तो ऐसी कंपनियां जो कि ईयर ऑन ईयर उनके रेवेन्यूज में ग्रोथ हो रही है, उनकी प्रॉफिटेबिलिटी में ग्रोथ हो रही है, ऐसी कंपनियों में इन्वेस्टमेंट करने से लॉन्ग टर्म में हम एक अच्छी पोर्टफोलियो क्रिएट कर सकते हैं। ठीक, टेक्निकली अगर हम देखें तो एक दिन के कैंडलस्टिक चार्ट पे यहाँ पे गिरावट है और काफ़ी दिनों से यहाँ पे कंसोलिडेशन बन रहा है। यहाँ पे R S I levels oversold zone में और ऑसम ऑक्सीलेटर के पास नीचे की तरफ बन रहे हैं। अगर इसी को हम कर दें एक मंथ के कैंडलस्टिक चार्ट पर, तो एक मंथ के कैंडलस्टिक चार्ट पर आप यहाँ पे क्लियरली देख सकते हैं कि इस स्टॉक में रीसेंट हाई से आपको एक गिरावट देखने को मिल रही है। पिछले कई महीनों से ये स्टॉक नीचे की तरफ जा रहा है और जब जब इसमें गिरावट हुई है तब तब इसने रिवर्ट करते हुए एक नया हाई बनाया। तो यहाँ पे करंटली आरएसआई लेवल्स देखिए तो अभी भी ओवरसोल्ड जोन में नहीं है, ऑसम ऑक्सीलेटर के पास अभी भी नीचे की तरफ नहीं बने हैं, बट ऐसे stocks जिनमें कि आपको रिसेंट हाई से गिरावट देखने को मिली, मिलती है, ऐसे स्टॉक जो कि फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग stocks होते हैं, ऐसे stocks में अपॉर्चुनिटीज होती हैं आने वाले समय के लिए, ये बात हमें ध्यान में देके चलना चाहिए। तो आई थिंक यहाँ पे क्लियरली आपको समझ में आ गया होगा कि ये सारे के सारे stocks में डिस्काउंट एक्चुअली में है या नहीं और क्या स्ट्रेटेजी होनी चाहिए हमारी as a retail investor discount stocks में इन्वेस्टमेंट करते समय। तो इन सभी के सभी stocks में दो तीन कॉमन पैरामीटर्स हैं, जैसे कि इन सभी में एफ आई आईज ने इन्वेस्टमेंट कर रखा है, म्यूचुअल फंड्स ने इन्वेस्टमेंट कर रखा है, ये सभी अच्छे डिविडेंड पे आउट कर रहे हैं और ये सभी अपने रीसेंट हाई से थोड़ी बहुत गिरावट दिखा रहे हैं।
तो रीसेंट हाई से गिरावट देने वाले stocks जरूरी नहीं कि अच्छे ही stocks हों, अच्छे stocks वाकई में अच्छे फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग stocks वाले stocks होते हैं। तो इस वीडियो में फिलहाल इतना ही दोस्तों, उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी, इसमें दी गई जानकारी आपके काम की होगी। वीडियो को लाइक करिए, कोई भी सवाल हो तो कमेंट जरूर करिए और वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर करिए। और दोस्तों यहाँ पे डिस्क्लेमर के किसी तरह का रिकमेंडेशन नहीं होता है कि आप ब्लाइंडली हमारे द्वारा डिस्कस किए गए stocks में इन्वेस्टमेंट करिए। हम आप लोगों के लिए इन्फॉर्मेशन लाते हैं ताकि आप सीख सकें और एक इन्वेस्टर बनने की राह पर आगे बढ़ सकें।